हेलो फ्रेंड्स, जितने भी हमारे बच्चे हैं जो BSc Physics पढ़ रहे हैं उनके लिए आज मैं एक टॉपिक लेके आया हूँ। बहुत ही छोटा सा छोटा सा वीडियो बनेगा, बिल्कुल चार पाँच मिनट का, और उसके अंदर मैं आपको एक टॉपिक बताऊंगा कि जो Bravais lattice होता है, ब्रेवे जालक होता है, उस Bravais lattice के अंदर, जैसा कि आपको दिख रहा होगा यहाँ लिखा हुआ, Bravais lattice के अंदर देखिए कितने Bravais lattice होते हैं। पहले तो देखिए Bravais lattice या ब्रेवे जालक के सात प्रकार होते हैं, सेवन टाइप्स होते हैं। अब ये समझिए, ये जो चीज़ है ये solid state physics का पार्ट है, solid state physics का पार्ट है और ये केमिस्ट्री में भी आता है। सो इसलिए ये दोनों नज़रिए से इम्पॉर्टेंट हो जाता है, फिज़िक्स में भी और केमिस्ट्री में भी। और जनरली ये प्लस टू के अंदर हम केमिस्ट्री में पढ़ते हैं। Bravais lattice कितने प्रकार के हैं? सात प्रकार के। आगे चौदह उनकी कुल संरचनाएं बन जाती हैं, कुल स्ट्रक्चर्स फोर्टीन बन जाती हैं। क्वेश्चन आ जाए how many Bravais lattice, तो आपको फोर्टीन याद रखना है। लेकिन उसके टाइप देखिए सेवन ही हैं। पहले तो देखिए कौन कौन से हैं, cubic, tetrahedral, orthorhombic, monoclinic, triclinic, hexagonal और रेम्बोहेड्रल। इसके बाद देखिए ये इनकी साइड हैं। जैसे कोई क्यूब, क्यूबॉइड होता है, क्यूबॉइड के क्या होता है, एक्स एक्सिस में ये ए होता है, वाई एक्सिस में ये क्या होता है, बी होता है, जेड एक्सिस में ये सी होता है, तीनों साइड ए बी और सी। ठीक है। <clears throat> क्यूब में आपको पता है तीनों बराबर होती हैं, कोण भी तीनों बराबर होते हैं और तीनों नब्बे नब्बे डिग्री के होते हैं। ये भी आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो, मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं किया, कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपको बहुत ही इजीली ये पूरा टेबल याद करवा दूंगा। बस एक ट्रिक आपको याद रखनी है इसके अंदर, cute our mother, cute our mother. पहले तो सातों नाम इसमें से निकल जाएंगे, C U T E cute, O U R our, M O T H E R mother. <clears throat> ठीक है, क्यूट अवर मदर। यहाँ से देखिए कौन कौन से नाम, सी यू से बनेगा क्यूबिक, टी ई से बनेगा टेट्राहेड्रल, ओ यू आर से बनेगा ऑर्थोरोम्बिक, एम ओ से मोनोक्लिनिक, उसके बाद टी से क्या टेट्रागोनल, एच से हेक्सागोनल, उसके बाद देखिए क्या है मदर, ई, ई से एच ई से हेक्सागोनल और आर से रोम्बोहेड्रल। सात नाम यहाँ से क्लियर हो गए। ठीक है, सेवन नेम सेवन से क्लियर हो गए यहाँ पे, तो टोटल सेवन टाइप मैंने बताए हैं, सातों टाइप के नाम यहाँ क्लियर हो गए। क्यूट अवर मदर, ठीक है, सी यू से क्यूबिक, टी से टेट्राहेड्रल, ओ यू आर से ऑर्थोरोम्बिक, एम ओ से मोनोक्लिनिक, टी से ट्राइक्लिनिक, एच ई से हेक्सागोनल और आर से रोम्बोहेड्रल।
स्ट्रक्चर नाम याद हो गए सातों के सातों। फिर क्या लिखिए, इसके नीचे लिखिए, पहले तीनों को राउंड करके लिख दीजिए समान, मोनोक्लिनिक के नीचे बी और ट्राइक्लिनिक के नीचे एन, हेक्सागोनल के नीचे टू और रोम्बोहेड्रल के नीचे थ्री, यानी कि समान बी एन टू थ्री। बस हो गया क्लियर। अब बाद में टेबल बनाएंगे, क्लियर हो जाएगा। क्यूट अवर मदर, <clears throat> पहले तीन समान, फिर B N two three. B N हमारे तो स्कूल है यहाँ पे संगरिया के अंदर, हमारे सिटी में, तो मुझे तो उससे याद रह जाता है। समान बी एन टू थ्री, समान पहले तीनों के पास, बाकी चार बच गए साथ में से उनके नीचे एक एक लिख दीजिए, ठीक है। समान B N two three, B for beta आएगा यहाँ पर। अब देखिए, अब Bravais lattice कौन कौन से देखिए, तो ये नाम हो गए सारे के सारे। क्यूट, सी यू से क्यूबिक, क्यूट का जो आपके पास टी है tetrahedral, T E tetrahedral, orthorhombic, our से मदर का एम ओ मोनोक्लिनिक, मदर का टी जो है वो क्या बनाएगा ट्राइक्लिनिक, मदर का एच ई जो है वो हेक्सागोनल और मदर का जो आर है वो रोम्बोहेड्रल। कुछ नहीं करना, ये साइड हैं तीनों। <clears throat> तीनों साइड क्या करो, ऊपर और नीचे बिल्कुल इक्वल कर दो, A is equal to B is equal to C. नीचे आते हुए एक एक कम कर दो, एक एक इक्वल नहीं है, एक नॉट इक्वल है, फिर एक और नॉट इक्वल, यानी कि दोनों नॉट इक्वल, फिर एक बीच वाला स्टेप बचा उसमें भी नॉट इक्वल। समझ आ गई बात कि पहले क्यूबिक के अंदर क्या करो, बिल्कुल ऊपर और बिल्कुल नीचे दोनों जगह A is equal to B is equal to C कर दो, फिर कोई एक नॉट इक्वल कर दो, यानी कि दो साइड इक्वल है, एक साइड इक्वल नहीं है, यहाँ भी दो साइड इक्वल है, एक साइड इक्वल नहीं है, फिर क्या करो, दोनों साइड ही नॉट इक्वल कर दो, यानी कि एक बराबर है उसको भी ख़त्म कर दिया, और बीच में जो, और वही बात नीचे करनी है, और बीच में जो जगह बची वहाँ भी देखो, यहाँ तीनों इक्वल, यहाँ तीनों इक्वल, एक नॉट इक्वल, एक नॉट इक्वल, फिर और नीचे आओ, दोनों नॉट इक्वल, दोनों नॉट इक्वल, लास्ट में जो बचा उसमें दोनों नॉट इक्वल। ये साइड आपको याद हो गई, क्लियर, इजीली याद होगी। अब जो ये लिखा है ना, ये एंगल के लिए लिखा है, समान, पहले तीनों में एंगल समान, alpha is equal to beta is equal to gamma, alpha is equal to beta is equal to gamma, alpha is equal to beta is equal to gamma, तीनों के अंदर एंगल क्या है, बिल्कुल समान है, ठीक है ना। तो वही चीज़ लिखी है समान। उसके बाद देखिए मोनोक्लिनिक के नीचे लिखा है बी, मतलब बीटा बराबर नहीं है। अल्फा क्या होता है, एक्स एक्सिस के साथ एंगल, बीटा वाई एक्सिस के साथ और गामा जेड एक्सिस के साथ, साइड का एंगल वही है। अब देखिए बीटा ओनली इक्वल नहीं है, एन का मतलब नो, कोई भी इक्वल नहीं है, कोई भी इक्वल नहीं है। टू का मतलब कोई टू इक्वल हैं, एनी टू इक्वल हैं, ठीक है। और हेक्सागोनल में आप सबको ही पता है, हेक्सागोनल में वैसे भी दो एंगल इक्वल होते हैं, तीसरा नहीं होता, ठीक है। उसके बाद लास्ट क्या बच गया, रोम्बोहेड्रल तीनों, इसका मतलब तीनों इक्वल नहीं है। तीनों इक्वल, तीनों इक्वल हैं तो केवल पहले तीन में समान लिखा है, समान का मतलब तीनों एंगल इक्वल, तीनों इक्वल। मोनोक्लिनिक में बी लिखा है, समान B N two three, cute our mother समान B N two three. B मतलब बीटा इक्वल नहीं है, एन मतलब नो कोई इक्वल नहीं है, टू मतलब टू, कोई टू इक्वल है, एन मतलब थ्री, थ्री मतलब कोई इक्वल नहीं है। तो यही चीज़ अपने पास आ जाती है। यहाँ भी टू इक्वल है, यहाँ भी टू इक्वल, बट ये मोनोक्लिनिक या हेक्सागोनल, हेक्सागोनल में टू इक्वल है, जो इक्वल है वो 120 डिग्री के होते हैं, आपको पता है 120 डिग्री। हेक्सागोनल में वैसे भी पता है सबको टू इक्वल होते हैं, एक नॉट इक्वल होता है। तो ये याद करने का तरीका है, पहले नाम बना लीजिए क्यूट अवर मदर से, ऊपर नीचे वाले इक्वल कर दीजिए, फिर एक एक नॉट इक्वल करते आइए साइड्स को, <clears throat> ये बन जाएगा। उसके बाद इसके लिए समान, फिर बी, फिर एन, फिर टू और फिर थ्री, तो ये आपके पास क्लियर हो जाता है ये आपका टॉपिक। और दोस्तों अगर अच्छा लगा हो चैनल, वीडियो आपको अच्छा लगता है, हमारा चैनल अच्छा लगता है, तो प्लीज़ शेयर ज़रूर करिए अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा, और चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे लिए, ताकि हमें भी फ़ायदा हो। अभी तक हम हज़ार की फैमिली में नहीं पहुँचे हैं, बहुत काफ़ी टाइम हो गया हमें चलाते हुए, बीच में वीडियो स्टॉप कर दी थी इसलिए शायद उसका लॉस हुआ एक महीना, लेकिन अभी फिर से कंटिन्यू कर रहे हैं। तो आपसे यही रिक्वेस्ट है कि हज़ार तक तो फैमिली जल्द से जल्द हमारी हो जाए, यही आप लोग ट्राई करें। उसके लिए बहुत बहुत थैंक यू आपका, धन्यवाद। 700 प्लस सब्सक्राइबर हो गए हैं आज, तो उसके लिए बहुत बहुत थैंक्स, थैंक्स अ लॉट।